हे फ्रेंड्स, मैं हूं अनीस और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा पबजी सिमिलर दस ऐसे गेम जो कि है बैटल रॉयल, और इन सभी गेम की साइज़ पाँच सौ एम बी से लेकर डेढ़ जी बी के अंदर के सारे गेम है। अगर आप लोगों को कोई भी गेम पसंद आता है तो मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूँ, एंड्रॉयड के लिए भी और ओएस के लिए भी। आप दोनों के लिए इन गेम्स को डाउनलोड कर सकते हो। इनमें से बहुत सारे गेम आप लोगों ने खेले होंगे और बहुत सारे गेम के बारे में पता होगा। अगर नहीं पता है तो मैं यहाँ पे आप लोगों को गेम प्ले दिखा रहा हूँ। मुझे हंड्रेड परसेंट मैं श्योर हूँ कि आप लोगों को कोई ना कोई गेम तो ज़रूर पसंद आएगा और आप उसे खेलना भी चाहोगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपने इस वीडियो को बिना टाइम गवाए।
Mais avant tout, faut bouger la tête.
तो दोस्तों हमारे पास जो नंबर दस पे जो गेम है उस गेम का नाम है होपलेस सर्वाइवल। इस गेम की साइज़ है सिर्फ तीन सौ अस्सी एम बी और आप लोगों को इजीली प्ले स्टोर या एप्पल स्टोर से मिल जाएगा। और मैं आप लोगों को इसका गेम प्ले दिखा रहा हूँ। काफ़ी अच्छे इसके अंदर ग्राफिक हैं और सेम आप लोगों को पबजी की तरह ही इसमें फ्लाइंग जंप मारनी होती है। आप इसमें अपने फ्रेंड को ऐड कर सकते हो, वॉइस सेट कर सकते हो और आप लोगों को नीचे उतर कर लूट करनी होती है, लूट करके अपने एनिमी को मारना होता है। तो आप लोग देख सकते हो दोस्तों, सेम पबजी के जैसा ये भी एक गेम है और इस गेम की साइज़ काफ़ी छोटी है और ग्राफिक काफ़ी बेहतरीन है। और आप इस गेम को चाहो तो डाउनलोड करके खेल सकते हो, एक बार ज़रूर ट्राई करें। और मैं आप लोगों को थोड़ा सा यहाँ पे गेम प्ले दिखा देता हूँ। दोस्तों हमारे पास नौवें नंबर का गेम है, उस गेम का नाम है गन्स बुलेट रॉयल। दोस्तों ये गेम भी काफ़ी छोटी साइज़ का है और काफ़ी अच्छा है। अगर आपको इस तरह के गेम खेलना पसंद है तो आप इस गेम को डाउनलोड कर सकते हो। और ये मतलब बच्चों के टाइप का पूरा गेम है। अगर आपको ये इस तरह के गेम पसंद है तो आप इस गेम को डाउनलोड करके खेल सकते हो। और आप लोग देख सकते हो ये भी पबजी की तरह ही गेम है, लेकिन इसमें हमारा कैरेक्टर कुछ अजीब तरह का इन्होंने डिज़ाइन किया इस गेम के अंदर। और सेम सारे वही आप लोगों को पबजी के जैसे इसमें मिशन मिलेंगे, नीचे अपने वेपन्स कलेक्ट करने हैं, एनिमी को मारना है और वगैरह वगैरह जो हम पबजी के अंदर करते हैं, रॉयल बैटल गेम के अंदर करते हैं, वैसे ही आप लोगों को सारी कुछ चीज़ें इसके अंदर करने को और देखने के लिए मिलेंगी। तो दोस्तों इस गेम के भी ग्राफिक काफ़ी अच्छे हैं और रियली आप एक बार इस गेम को भी ट्राई करके देख सकते हो। दोस्तों हमारे पास यहाँ पे आठवें नंबर पर जो गेम है उस गेम का नाम है क्रॉस फायर the legend. तो दोस्तों गेम की ग्राफिक आप लोगों के सामने है और ये वन जी बी से थोड़ा सा बड़ा गेम है। अगर आप अपने एंड्रॉयड डिवाइस पर इस गेम को खेलना चाहते हो तो आपका एंड्रॉयड डिवाइस कम से कम फोर पॉइंट फोर क्रिकेट होना चाहिए। दोस्तों अगर आप इस गेम को अपने आईफोन पर खेलना चाहते हो तो लिंक मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर आप लोगों को मिल जाएगी एंड्रॉयड और ओएस के लिए, और आप लोग वहां पर जाकर इस गेम को डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों मैं यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा गेम प्ले दिखा रहा हूँ और गेम के ग्राफिक आप लोग देख सकते हो। और दोस्तों सेम जो एक रॉयल बैटल गेम के अंदर आप लोगों को जो फीचर्स मिलते हैं वो सारे के सारे फीचर्स आप लोगों को इसके अंदर देखने के लिए मिलेंगे। आप अपने फ्रेंड्स को ऐड कर सकते हो, वॉइस सेट कर सकते हो और यहाँ पे वो आप राइट साइड कर कॉर्नर पर आप लोग देख सकते हो एक छोटा सा मैप दिया हुआ है।
और आप लोगों को बिल्डिंग्स के अंदर जाकर अपने मतलब वेपन्स वगैरह कलेक्ट करने और अपने दुश्मनों से फाइट करनी होती है। और दोस्तों अगर आपने इस गेम को अब तक ट्राई नहीं किया तो एक बार आप इसको जरूर ट्राई करके देखें। तो दोस्तों हमारे पास यहाँ पे नंबर सात पर जो गेम है उस गेम का नाम है the last survival. तो दोस्तों काफ़ी अच्छा गेम है और गेम के ग्राफिक आप लोगों के सामने, ये भी एक रॉयल बैटल गेम है। और अगर आप इस गेम को एंड्रॉयड पर खेलना चाहते हो तो आपका एंड्रॉयड डिवाइस यहाँ पे फोर पॉइंट फोर क्रिकेट होना चाहिए और ये डेढ़ जी बी का पूरा गेम है। अगर आप इस गेम को ओएस या आईफोन के लिए डाउनलोड करना चाहते हो तो लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों के लिए आप लोगों को मिल जाएगी। आप एंड्रॉयड के लिए भी डाउनलोड कर सकते हो और आईफोन के लिए भी डाउनलोड कर सकते हो। और मैं आप लोगों को यहाँ पे थोड़ा गेम प्ले दिखा देता हूँ और आप लोग देख सकते हो गेम के ग्राफिक किस तरह के। अगर आपने अब तक इस गेम को ट्राई नहीं किया तो एक बार आप ज़रूर इस गेम को भी ट्राई करके देख सकते हैं। तो दोस्तों हमारे पास यहाँ पे अगला गेम छः नंबर पे है, उस गेम का नाम है केविन आउट। तो दोस्तों इस गेम को आप एंड्रॉयड हैंडसेट अपने डिवाइस पर खेलना चाहते हो तो आप लोगों का device four point four Android KitKat होना चाहिए, प्लस में आप लोगों के डिवाइस के अंदर टू जी बी की रैम भी होनी चाहिए, तब ये गेम आप लोगों के एंड्रॉयड डिवाइस पर अच्छे से वर्क करेगा और आप इसको खेल पाओगे। तो दोस्तों इस तरह के कॉन्फ़िगरेशन वाला आपका एंड्रॉयड डिवाइस है तो आप इस गेम को ज़रूर एक बार डाउनलोड करके ट्राई करके देख सकते हो। और गेम के ग्राफिक आप लोगों के सामने और गेम प्ले मैं कर रहा हूं। और दोस्तों अगर आप लोग इस गेम को आईफोन के लिए डाउनलोड करना चाहते हो तो लिंक मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर आप लोगों को मिल जाएगी। लिंक पर क्लिक करके आप लोग आईफोन के लिए भी इस गेम को डाउनलोड कर सकते हो और एंड्रॉयड के लिए भी डाउनलोड कर सकते हो। तो देख सकते हो दोस्तों गेम के ग्राफिक कुछ इस तरह के हैं। तो मुझे पता है कि दोस्तों कि इनमें से जितने भी मैंने आप लोगों को गेम बताए इनमें से कोई ना कोई गेम तो आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा और आप उसे डाउनलोड भी करना चाहोगे। तो दोस्तों हमारे पास अगला जो गेम है पांचवें नंबर पर, उस गेम का नाम है सर्वाइवल रॉयल। तो दोस्तों काफ़ी एक बेहतरीन गेम है एंड्रॉयड और ओएस यूज़र के लिए। अगर दोस्तों मैं गेम की यहाँ पे साइज़ की बात करूँ एंड्रॉयड यूज़र के लिए तो आप लोगों को इस गेम को खेलने के लिए कम से कम डेढ़ जी बी डेटा खर्च करना पड़ेगा और साथ में आपका Android device four point four KitKat support होना चाहिए और प्लस में टू जी बी की रैम आपके एंड्रॉयड डिवाइस के अंदर होनी चाहिए। आपका एंड्रॉयड डिवाइस इस तरह के कॉन्फ़िगरेशन को सपोर्ट करता है तो आप बेशक इस गेम को मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर इस गेम को डाउनलोड कर सकते हो और आप लोग इस गेम का अनुभव ले सकते हो। दोस्तों अगर आप इस गेम को आईफोन के लिए डाउनलोड करना चाहते हो तब भी आप लोगों को लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप लोगों को सिंपली लिंक पर क्लिक करना है और गेम को डाउनलोड कर लेना है। गेम के ग्राफिक आप लोगों के सामने है दोस्तों और गेम प्ले मैं आप लोगों को यहाँ पे करके दिखा रहा हूँ। दोस्तों इस गेम की सबसे बड़ी चीज़ कि आप लोगों को इस गेम के अंदर भी काफ़ी बड़ा मैप मिल जाता है और जो एक रॉयल बैटल गेम के अंदर जो सारे फीचर मिलते हैं वो सारे फीचर आप लोगों को इस गेम के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। आप वॉइस चैट कर सकते हो, अपने फ्रेंड्स को ऐड कर सकते हो और पूरा का पूरा ऑनलाइन ये पूरा गेम है। तो दोस्तों हमारे पास यहाँ अगला नंबर चार पर जो गेम है उस गेम का नाम है Garena Free Fire. तो दोस्तों ये छोटा सा गेम है, तीन सौ एम बी का गेम है और ये खास तौर पर उन दोस्तों के लिए मैं गेम बता रहा हूँ जिनके डिवाइस चार पॉइंट चार किटकेट नहीं है या फिर उनके डिवाइस के अंदर एक अच्छी रैम नहीं है। वो दोस्त इस गेम को डाउनलोड करके खेल सकते हो। तीन सौ एम बी छोटा सा एक गेम है और गेम के अंदर ग्राफिक आप लोगों को काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। और दोस्तों मैं इस गेम को खेलने के लिए यूज़ कर रहा हूँ ब्लू स्टिक, जो पीसी का एक एमुलेटर है। और दोस्तों इससे पहले जो पहले नंबर का मैंने आप लोगों को गेम बताया होपलेस, तो वो पाँच सौ एम बी का गेम है और उस गेम को खेलने के लिए भी कोई ज़्यादा कॉन्फ़िगरेशन वाला एंड्रॉयड डिवाइस की ज़रूरत नहीं है। और आप लोग जो छोटे कॉन्फ़िगरेशन वाले एंड्रॉयड डिवाइस हैं उनके अंदर इन गेमों को दोनों को खेल सकते हो। और आप इस गेम को एप्पल के लिए या आईफोन के लिए और एंड्रॉयड के लिए डाउनलोड करना चाहते हो तो लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप लोग सिंपली लिंक पर क्लिक करके गेम को डाउनलोड करके चेकआउट करके देख सकते हो और गेम का एक्सपीरियंस ले सकते हो। तो दोस्तों हमारे पास जो नंबर तीन पर गेम है उस गेम का नाम है रूल्स ऑफ सर्वाइवल। इस गेम के अंदर आप लोगों को सारे व्हीकल देखने के लिए मिल जाएंगे, यहाँ तक कि साइकिल भी देखने के लिए मिल जाएगी और काफ़ी इस गेम का बड़ा एक मैप है और गेम के ग्राफिक काफ़ी अच्छे हैं और ये डेढ़ जी बी का पूरा गेम है। इस गेम को खेलने के लिए आपका Android four point four KitKat supported होना चाहिए और डेढ़ जी बी आप लोगों को खर्च करना पड़ेगा इस गेम को डाउनलोड करने के लिए। आप इस गेम को एंड्रॉयड के लिए डाउनलोड करना चाहते हो तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आईफोन के लिए भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर है। दोस्तों हमारे पास नंबर दो पर जो गेम है उस गेम का नाम है Fortnite battle royale. दोस्तों इस गेम के बारे में आप सब कुछ जानते ही हो, मुझे ज़्यादा कुछ कहने की जरूरत नहीं है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे रहा हूं। अगर आप लोगों का एक अच्छा एंड्रॉयड डिवाइस है तो आप इस गेम को चेक कर सकते हो। तो दोस्तों हमारे पास नंबर वन पर जो गेम है उसके बारे में पूरा वर्ल्ड जानता है, वो है पबजी मोबाइल। दोस्तों आप लोगों का भी फेवरेट है और मेरा भी फेवरेट है और हम हमेशा पबजी खेलते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज के वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो please like my video and subscribe my channel. और सभी गेम्स की लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोग जाके चेकआउट करके डाउनलोड करके इन गेमों को खेल सकते हो।